तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और जानते हैं कि कैसे किसी इमेज का हम watermark बनाते हैं, ठीक है। तो देखिए इमेज का watermark बनाने के लिए आपको जाना है ऊपर लेआउट ऑप्शन में, ठीक है। ये देखिए ऊपर कई सारे टैब होते हैं, हमको लेआउट में जाना है। पहला होम है, दूसरा इंसर्ट है, तीसरा लेआउट है, ठीक है। लेआउट में आपको यहाँ पर ये देखिए watermark का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो नीचे देखिए कस्टम watermark का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। कस्टम watermark का ऑप्शन आपको दिख रहा है, बस इस पर सिंपल क्लिक कर दीजिए। उसके बाद छोटा सा विंडो ओपन होगा। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिख रहे हैं ऊपर, नो watermark और picture watermark. एक टेक्स्ट watermark भी है, लेकिन क्योंकि हमें पिक्चर को एज ए watermark यूज करना है तो हम दूसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे यहाँ पर picture watermark. उसके बाद यहाँ पर देखिए सेलेक्ट पिक्चर पूछ रहा है, यानी कि हमें वो पिक्चर सेलेक्ट करनी है जिसको हम watermark के तौर पे यूज करना चाहते हैं, ठीक है। सारे स्टेप्स ध्यान से देखिएगा क्योंकि इसमें ये वॉश आउट का भी ऑप्शन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, क्योंकि इस मतलब इसको अगर आपने प्रॉपर यूज नहीं किया तो watermark सही से नहीं आएगा, ठीक है। अभी आगे मैं बताऊंगा कि वॉश आउट का क्या काम होता है यहाँ पे। तो सबसे पहले एक पिक्चर सेलेक्ट कर लेते हैं। देखिए सेलेक्ट पिक्चर यहाँ पे दे रहे हैं, इस पर क्लिक करिए तो ये आपसे पूछेगा कौन सी पिक्चर है। तो हम डेस्कटॉप पे मैं अपनी ही एक इमेज ले लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ से नीचे देखिए हम इसको इंसर्ट कर देंगे, ठीक है। इस इंसर्ट पे क्लिक करिए और जैसे ही आप इंसर्ट पे क्लिक करेंगे ये देखिए यहाँ पर ये पिक्चर दिखा रहा है, पिक्चर की डेस्टिनेशन दिखा रहा है, यहाँ से ये पिक्चर ली गई है, ठीक। अब देखिए अगर मैं वॉश आउट रहने देता हूँ, यहाँ पे चेक मार्क रहे, चेक मार्क दिया हुआ यानी कि ये सिलेक्टेड है। अगर मैं इसको एज ए सेलेक्ट मतलब इसको रहने देता हूँ और यहाँ पे नीचे जब मैं अप्लाई पे क्लिक करूंगा, ठीक है, तो आप देखिएगा पिक्चर कैसी आई, बहुत लाइट आएगी पिक्चर। ये देखिए पीछे बैकग्राउंड में आपको watermark दिख रहा है, ये बहुत लाइट आ रहा है। अब मैं जब इसको हटा दूंगा यहाँ से, ठीक है, देखिए अब मैंने यहाँ से इसको हटा दिया चेक मार्क, ठीक। अब उसके बाद जब मैं अप्लाई पे क्लिक करूंगा तो watermark काफी डार्क सा आएगा, मतलब अच्छा सा आएगा, आपका watermark प्रॉपर दिखेगा। तो डिपेंड करता है आपकी रिक्वायरमेंट कितनी है। अगर आपको बहुत लाइट watermark चाहिए तो आप वॉश आउट पे क्लिक कर दीजिए, मतलब चेक मार्क रहने दीजिए, और अगर आपको इस तरह का वाटर, watermark चाहिए तो वॉश आउट को यहाँ से अनचेक कर दीजिए, ठीक है। तो इस तरह से आप पिक्चर को एज ए watermark यूज कर सकते हैं MS word में।